नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको साइलोज ग्रुप की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आज हम एक थ्योरम प्रूफ करेंगे, if order of G is equals to P into Q, यहाँ पे p हमारा लेस देन है q के, and p does not divides q minus one, then group is cyclic, जहाँ पर p और q हमारे प्राइम नंबर्स हैं। तो प्रूफ स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने क्या लिखा है यहाँ पे, order of G P into Q, ये हमें दे रखा है। P हमारा क्या है, लेस देन है क्यू से। अब यहाँ पे देखो order of P S S G, ये क्या होगा हमारा, इसको अगर हम एच मान लें तो ये हमारा पी होगा, क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम पावर पी है। अगर यहाँ पे पी स्क्वायर होता तो हमारा order of P S S G क्या होता, पी स्क्वायर होता। इसी तरह से order of Q S S G क्या आएगा हमारा, इसको हम के मान लेते हैं, ये हमारा आएगा क्यू। ठीक है, अब अगर किसी भी ऑर्डर, किसी भी ग्रुप का ऑर्डर प्राइम नंबर होता है तो वो क्या होता है हमारा, cyclic होता है। हम मान लेते हैं ये ए से जनरेट हो रहा है और इसको हम मान लेते हैं ये हमारा के है, ये हमने लिख लिया बी से जनरेट हो रहा है। अब लास्ट लेक्चर में हमने साइलोज थर्ड थ्योरम डिस्कस की थी, वहाँ पे number of P S S G कितने होंगे, number of P S S G ये कितने होते हैं हमारे, वन प्लस पी टी इतने होते हैं। और ये हमारे क्या करते हैं, ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करते हैं, यानी ये डिवाइड करेगा p into Q को। अब यहाँ पे इसके लिए क्या क्या चॉइस हैं, अगर इसको डिवाइड करना है वन प्लस पी टी, या तो ये वन आ जाए, पी आ जाए, क्यू आ जाए। अब वन के लिए तो हमेशा ट्रू होगा, यानी अगर हम टी ज़ीरो पुट कर दें तो ये वन आ जाएगा और वन तो हमेशा हर नंबर को डिवाइड करता है। तो अब हम देखते हैं पी के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या किया, वन प्लस पी टी को इक्वल कर दिया पी के, और इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं P T is equals to P minus one. अब यहाँ पे देखो, चूँकि पी जो है वो पी माइनस वन को डिवाइड नहीं करेगा, कभी नहीं करेगा, कोई भी प्राइम नंबर उसके वन लेस प्राइम नंबर को डिवाइड नहीं करता है, तो ये तो हमारा पॉसिबल नहीं होगा। तो अब हम क्या करते हैं, इसको वन प्लस पी टी को किसके इक्वल पुट कर देते हैं, क्यू के इक्वल पुट कर देते हैं। तो ये क्या इम्प्लाई करेगा, यहाँ पे देखो ये सेम चीज़ लिखते हैं, P T is equals to Q minus one. यहाँ पे जैसे यहाँ पे पी इसको डिवाइड कर रहा था, लेकिन चूँकि यहाँ पे पी पी माइनस वन को डिवाइड नहीं करता है तो ये कंट्राडिक्शन आ गया। सिमिलरली यहाँ पे देखो पी जो है वो डिवाइड कर रहा है क्यू माइनस वन को, पर हम जो ले के चल रहे हैं वो क्या है कि P does not divides Q minus one, तो यहाँ पे भी कंट्राडिक्शन आ जाएगा।
तो ये दोनों ही पॉसिबल नहीं है। अब हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, there is only one P S S G, एक ही P S G, P S S G होगा। और साइलोज सेकेंड थ्योरम की जो कोरलरी है वो क्या कहती है कि अगर किसी के पास यूनिक पी एस एस जी है तो वो जो ग्रुप होगा वो हमारा क्या होगा, नॉर्मल होगा। तो यहाँ पे ये जो एच है ये हमारा नॉर्मल हो जाएगा जी में। अब चूँकि यहाँ पे के भी हमारा प्राइम है और यानी ये क्यू भी हमारा प्राइम है, तो सिमिलरली जैसे हमने पी के लिए देखा ऐसे हम क्यू के लिए भी देख सकते हैं, तब भी हमारा यूनिक ही आएगा। और इसी तरह से हम के के लिए लिख सकते हैं, के हमारा नॉर्मल होगा जी में। अब यहाँ पे देखो इस ग्रुप का ऑर्डर क्या है हमारा, इस ग्रुप का ऑर्डर भी, इस ग्रुप का ऑर्डर पी है, इस ग्रुप का ऑर्डर क्यू है, और पी और क्यू क्या है, प्राइम नंबर्स हैं। तो इस ग्रुप के हर एक एलिमेंट का ऑर्डर पी होगा, इस ग्रुप के हर एक एलिमेंट का ऑर्डर क्यू होगा। तो अगर हम यहाँ पे देखें एच हमारा किस तरह से है, इस तरह से हमने लिखा, के हमारा इस तरह से लिखा है हमने, तो एच इंटरसेक्शन के जो है वो क्या आएगा हमारा, सिंगलटन ई आएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ देखो, ग्रुप का ऑर्डर हमारा क्या है, order of G equals to P into Q. अब अगर हम इसमें कोई भी एलिमेंट ले रहे हैं, यहाँ पे देखो पी जो है वो हमारा पी इंटू क्यू को डिवाइड कर रहा है, क्यू हमारा पी इंटू क्यू को डिवाइड कर रहा है। कॉसी थ्योरम क्या कहता है कि इसके पास ऑर्डर पी का भी एलिमेंट होगा और ऑर्डर क्यू का भी एलिमेंट होगा। अब यहाँ पे पी और क्यू को कोई और नंबर डिवाइड भी नहीं करेगा, तो इसका मतलब ये हुआ कि जी के पास सिर्फ ऑर्डर पी के एलिमेंट होंगे और ऑर्डर क्यू के एलिमेंट होंगे, और दूसरे ऑर्डर pq के भी एलिमेंट होंगे, यानी तीन ऑर्डर के एलिमेंट इसमें हो सकते हैं, एक तो पी के, एक क्यू के और एक पी इंटू क्यू टाइप के। अब यहाँ पे अगर कोई ऑर्डर पी का एलिमेंट होगा तो वो एच का भी होगा, क्योंकि एच में सारे ऑर्डर पी के एलिमेंट हैं। क्यू का होगा तो वो के का भी होगा। तो ए और बी हमारे क्या हैं, आर्बिट्रेरी हैं, तो ये इम्प्लाई करेगा A B is equals to B A. और अगर किसी भी एलिमेंट का ऑर्डर, जैसे अगर हम ए बी का ऑर्डर अगर मान लेते हैं पी इंटू क्यू, तो ये ऑर्डर ऑफ जी के इक्वल आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ऑर्डर ऑफ ए क्या है, पी है, order of Q P B क्या है, क्यू है। और हम जानते हैं कि अगर ग्रुप हमारे डिसजॉइंट हो या फिर डिसजॉइंट ना भी हो तो भी अगर हम दो एलिमेंट के प्रोडक्ट का अगर हम निकालते हैं ऑर्डर, तो किस तरह से निकालते हैं, LCM of order of A order of B.
इस तरह से डिसजॉइंट होना चाहिए ए और बी, ये हमने उसमें पढ़ा था एस एन में, ठीक है, वही चीज़ हम यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं। तो अगर ऑर्डर ऑफ ए हमारा पी है, ऑर्डर ऑफ बी हमारा क्यू है, तो एलसीएम हमारा पी और क्यू आ जाएगा। तो यहाँ पे order of A B is equals to P Q हो गया, जो कि हमारा ऑर्डर ऑफ जी के इक्वल है। ए भी हमारा जी का एलिमेंट है, बी भी हमारा जी का एलिमेंट है, ए बी भी हमारा जी का एलिमेंट है। तो इसका मतलब इसके पास एक एलिमेंट ऐसा मिल गया ए बी, ठीक है, जिससे पूरा, जिसका ऑर्डर जो है पूरे ग्रुप के ऑर्डर के इक्वल है। तो ये इम्प्लाई करेगा G is equals to generated by A B. A B हमारा एक सिंगल एलिमेंट है, दो डुअल एलिमेंट नहीं है। ये इम्प्लाई करेगा जी इज cyclic. तो इस तरह से हम यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर कोई भी ग्रुप है उसका ऑर्डर pq है और p डिवाइड नहीं कर रहा है q माइनस वन को, तो वो हमेशा cyclic होगा। एग्जाम्पल के लिए जैसे यहाँ पे ऑर्डर ऑफ जी अगर हमने लिया है सिक्स, ठीक है, लेकिन यहाँ पे सिक्स जो है वो डिवाइड करेगा, इसको हम क्या लिख सकते हैं टू इंटू थ्री, और टू थ्री को थ्री माइनस वन को डिवाइड कर रहा है। तो यहाँ पे ये cyclic भी हो सकता है और नॉन cyclic, नॉन अबेलियन भी हो सकता है। अब हम एक और लेते हैं, फिफ्टीन ले लेते हैं, ठीक है। फिफ्टीन लेंगे तो इसको हम क्या लिख सकते हैं थ्री इंटू फाइव, और थ्री जो है वो डिवाइड नहीं करता है फाइव माइनस वन। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर किसी ग्रुप का ऑर्डर फिफ्टीन है तो वो cyclic होगा। इस तरह से अगर हम लें थर्टी फाइव, थर्टी फाइव को हम क्या लिख सकते हैं से फाइव इंटू सेवन, यहाँ पे भी हमारा फाइव जो है वो डिवाइड नहीं करेगा सेवन माइनस वन को। तो ऑर्डर थर्टी फाइव का ग्रुप जो होगा वो क्या होगा, cyclic होगा। इस तरह से अगर हमें किसी ग्रुप का ऑर्डर दे रखा है तो उसको हम प्राइम फैक्टराइज करेंगे और फिर चेक करेंगे कि ये हमारा इसको डिवाइड, इसके माइनस कर, एक माइनस करके डिवाइड कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। अगर कर रहा है तो हम कुछ भी नहीं कह सकते, और अगर नहीं कर रहा है तो वो सिर्फ और सिर्फ cyclic ही ग्रुप होगा। तो आई होप आपको समझ में आया होगा थ्योरम। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।